वो उन मुर्ली कांथ पेटिकर का किरदार है जिनोंने घरवालों से चुपकर दंगल सीखा अखाडे में गाउं के दावात को हराया तो गाउं से भागना पड़ा भागते भागते फौर्जी बन फौर्ज में भरते हुए ओलंपिक का गोल्ड मेडल जीते का सपना लेका और जब गोल्ड मेडल मिला तब तक उनके चिस्म में नौ गोलिया पैबस्त हो चुकी वो लंबे समय तक कोवा में रह चुके थी, कमर की नीचे का हिस्सा पूरी तरब बेकार हो चुका थी, आत्महत्या की कोशिश कर चुके थी मुर्लीकान पेटी करके एक कहानी सुनने में वाकई बहुत रोचक कहानी फिल्म में वहां से शुरू होती है जहां बुजर्ग मुर्लीकान थाने में भारत की राष्ट्रोपती के खिलाफ F.I.R कराने पहुच जाते हैं भारत में किसी भी थाने या दालत में भारत की राष्ट्रोपती के खिलाफ मुकदबा ना लिखा जा सकता है और ना ही चलाया जा सकता है। ये एक समान है जो भारत की सम्विधान का अपनी राष्ट्रोपती के लिए है। फिल्म हाला की मौझूदा राश्टुपति के बजाए पूर्व राश्टुपतियों के नाम के साथ चुरू होती चंदू चैंपियन भारत के पहले पैर ओलंपिक स्वन्ड पदक विजेता मुल्डी कांथ पेटिकर की बायोपेक फिल्म में कार्थिकार्या ने मुल्डी कांथ पेटिकर की भूमी का निभाई कार्थिकार्या ने इस बार कॉमीडी से हट कर अपने दर्शकों को कुछ अलग दिखाने की कोशिश की कबीर खान के निर्देशन हुवनी कार्तिक कार्यन स्टार फिल्म चंदू चैंपियन 14 जून को सिनेमा घरों में रिलीज हुई इस फिल्म में कार्तिक ने 1st Paralympic Gold Medalist मुल्ली कांथ पेटिकर का किरदार अदा किया था हाला कि काफी प्रमोश्टिन और उमीदों के साथ रिलीज हुई ये फिल्म शिरुवाती थोड़ी धीमी पड़ी लेकिन फिर वीकेंड पर वो हुआ जिसकी किसी को उमीद नहीं थी फिल्म ने टिकट काउंटर पर कबजा कर लिया और जम कर कमाई कर लिया चलिए यहां जानते हैं चंदू चांपियन ने रिलीज की चौति दिन कितना कलेक्शन किया बॉक्स ओफिस पर रिलीज के पहले दिन चंदू चांपियन की स्लो स्टार्टिंग हुई तो कार्तिकारें से लेकर मेकर सके मूल अटक गा लेकिन वीकेंड पर फिल्म ने जो रफ्तार पकड़ी वो सभी के लिए राहत की सास पॉजिटिफ वर्ड अफ माउथ और शांदार रिव्यू की बदोलत चंदू चांपियन को ओपनिंग वीकेंड शांदार रहा और इससे शांदार कलेक्शन कर लिया फिल्म की कमाई की बात करें तो चंदू चांपियन ने रिलीस के पहले दिन 5.40 करोड की कमाई कर लिया दूसरे दिन फिल्म ने 7.70 करोड का कलेक्शन किया वहीं तीसरे दिन चंदू चांपियन ने जबरदस उच्छाल लेते हुए 11.01 करोड का कलेक्शन कर लिया इसी के साथ इस फिल्म ने ओपनिंग वीकेंड पर 24.11 करोड की कलेक्शन कर ली वहीं आब इस फिल्म की कमाई के चौते दिन यानि मंडे की कमाई के शिरुवाती आखड़ों की बात करें फिल्म को सोंबार को बकरीद के छुटी का फायदा मिल गया ट्रम रिपोर्ट की बात करें तो चंदू चैंपेन ने रिलीज के चौते दिन यानि सोंबार को 4.7 करोड का कलेक्शन किया इसी के साथ चंदू चैंपेन का 4 दुनों का कुल कलेक्शन अब तग 28.86 करोड रुपे हो चुगा चंदू चांपियन ने बेशुक स्लो स्टार्ट किया हो लेकिन इसने अपने बॉक्स ओफिस पर अपनी पकड मजबूत कर ली फिल्म में वीकेंड पर खूब नोट चापे ही है साथ में मंडे टेस्ट भी पास किया और महां शांदार कलेक्शन करके सामने आई फिल्म की कमाई की रफ्तार देखते हुए लग रहा है कि जल्दी 100 करोड के कलब में भी शामिल हो सकती है इसके साथ ये उमीदी में लगाई जा रहे हैं कि बड़े बज़िट वाली ये फिल्म व कमान कर सकती है जो इस साल रिलीज हुई बड़ी बड़ी फिल्म में नहीं कर पाई चंदू चांपियन को लेकर आपका क्या कहना इस फिल्म को अगर आपने देखा हो तो इस पर आपके क्या रिव्यूज हैं हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताए ऐसे ही बॉलिवूड से रिलेटेड खबरों को जाने के लिए बने रहे हैं बॉलिवूड केस्टी के साथ विडियो को लाइक शर करना बिलकुल आपको